स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों, सेफ शॉप ने अपनी वेबसाइट को अपडेट कर दिया है और आईडी लगाने का प्रोसेस पूरी तरह से बदल गया है। आज की इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे कि safe shop में न्यू आईडी कैसे लगाएं। तो सबसे पहले हम कंपनी की वेबसाइट पर जाएंगे। वेबसाइट पर जाने के बाद में राइट साइड में यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर उस लॉगिन आईडी व पासवर्ड को डालेंगे जिसके रेफरेंस से हमें न्यू आईडी लगानी है। आईडी व पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद में वापस यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में उस व्यक्ति की पूरी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद में लेफ्ट साइड में यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद में new direct seller sign up पर क्लिक करना है। फिर आईडी इस तरह से खुल जाएगी और नीचे एम्प्टी का ऑप्शन आ जाएगा, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद में रेफर आईडी और उसका नाम आ जाएगा। उसके बाद में I confirm पर क्लिक करना है। करने के बाद में न्यू साइन अप बोर्ड इस तरह से खुल जाएगा। बहुत सारे लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं जिसकी वजह से साइन अप नहीं कर पाते हैं। सबसे पहले आपको लॉगिन आईडी क्रिएट करनी है। आप जो लॉगिन आईडी बना रहे हो, अगर उस नाम से पहले आईडी बनी होगी तो इस तरह से लिखा आ जाएगा। आपको क्या करना है कि उस लॉगिन आईडी में कुछ वर्ड या कुछ अंकों को चेंज करना है। जैसे आपकी आईडी सही होगी तो आपको इस तरह से राइट का निशान दिख जाएगा। फिर आपको दो बार पासवर्ड डालना है। फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे मैं एक लड़के की आईडी बना रहा हूँ तो एम आर यानी मिस्टर पर क्लिक करूंगा। उसके बाद में फर्स्ट नेम डालना है, फिर मिडल नेम डालना है। अगर किसी के नाम में सरनेम नहीं लगा हुआ है तो इस लास्ट वाले नेम को खाली छोड़ देना है। उसके बाद में यहाँ पर फादर नेम डालना है। फिर जन्म तिथि यानी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। यहाँ पर लोग गलती कर देते हैं, डेट ऑफ बर्थ इस तरह से डालनी है। अकाउंट टाइप में इस पर क्लिक करना है। फिर मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद में ईमेल आईडी डालनी है। फिर आपका पूरा एड्रेस डालना है। एड्रेस डालने के बाद आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, आपकी सिटी डालनी है, आपके ज़िले का नाम या शहर का नाम हो सकता है। उसके बाद आपको ज़िला डालना है। फिर आपको पिन कोड डालना है यहाँ पे। उसके बाद में नियर बाई कोई ऐसी जगह या पता आपको डालना है जो आपके नज़दीक हो। लास्ट में फिर यहाँ पे कंट्री है तो इंडिया यहाँ पे डालेंगे। फिर एक बार वापस चेक करना है कि आपने जो जानकारी भरी है सही है कि नहीं है। उसके बाद में फिर लास्ट में सबमिट पर क्लिक कर देना। फिर एक ओटीपी आएगा और साइन अप सक्सेसफुली हो जाएगा। फिर आपको लॉगआउट पर क्लिक करना है। फिर आपको वापस यहाँ पर न्यू आईडी व पासवर्ड डालना है और लॉगिन पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर क्लिक करना है और वापस आपको पासवर्ड डालना है और उसके साथ में जो ओटीपी आपको आया होगा वो डालकर सबमिट करना है। उसके बाद में आप इस पेज पर आ जाएंगे। फिर आपको वापस new direct seller sign up पर क्लिक करना है। फिर इस तरह से पेज खुल जाएगा। नीचे आना है और I agree पर क्लिक करना है। फिर अगला पेज आएगा, यहाँ पर क्लिक करके I agree पर क्लिक करना है। फिर अगले पेज पर वापस I agree करना है। फिर उसके बाद में इस तरह से वेलकम पेज आएगा। यहाँ चारों कंडीशन पर राइट करके एग्री करना है। फिर अगला पेज केवाईसी का खुल जाएगा। यहाँ पर राइट क्लिक करना है। उसके बाद इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट उपलब्ध हो उसी पर क्लिक करना है। जैसे मैं आधार कार्ड से कर रहा हूँ तो यहाँ पर आधार नंबर डालूंगा, फिर यहाँ पे कैप्चा डालेंगे, उसके बाद ओटीपी डालकर फिर यहाँ पर कोई चार नंबर डालेंगे, फिर सबमिट कर देना। आप देख सकते हैं केवाईसी कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको आधार कार्ड से केवाईसी करने में प्रॉब्लम आ रही है तो आप वोटर आईडी कार्ड से ही करें, सबसे आसान तरीके से केवाईसी हो जाएगी। वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दें। मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ।